कार्यक्रम लक्ष्य में हम आपको उन लोगों से मिलवाते हैं जो शिक्षा के लिए बेहतर काम कर रहे हैं, इस क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं। छात्रों के मन में करियर को लेकर कई सवाल उठते हैं और उन सवालों का जवाब देते हैं और कैसे शिक्षा का स्तर बढ़ सके इसके लिए भी कोशिश कर रहे हैं। लक्ष्य की इस खास पेशकश में आज हमारे साथ भोपाल से डॉक्टर शरद नेहा गुप्ता हैं, जो Impetus Gurukul institute for MCA entrance exam के डायरेक्टर है। सर, बेहद स्वागत है आपका।
Thank you.
सर, सबसे पहले तो इंपेटस गुरुकुल ये क्या है, इसके बारे में मैं जानना चाहूंगी और कौन-कौन से एग्जाम्स की यहाँ पर तैयारी करवाई जाती है।
जी, इंपेटस गुरुकुल जो है वो एक जाना पहचाना नाम है। ये एमसीए एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी, आईआईटी एंट्रेंस और nda के लिए कर, तैयारी करवाई जाती है, जिसमें स्पेशली एमसीए एंट्रेंस सबसे जाना पहचाना नाम है। अगर आज हम बोला जाए कि एमसीए तो ऐसा होता ही नहीं है कि बच्चा इंपेटस गुरुकुल को नहीं जानता है। तो हम लोग एमसीए एंट्रेंस की तैयारी करवाते हैं, जिसमें mainly NIMCET, CUT, CET Maharashtra ऐसे अच्छे अलग अलग एग्जाम्स होते हैं जिनके लिए बच्चे हमारे पास इंडिया भर से प्रिपरेशन करने के लिए आते हैं। और इंपेटस गुरुकुल का जो कोचिंग सेंटर है वो भोपाल में है, पर साथ में बच्चे ऑनलाइन प्रिपरेशन भी करते हैं। इंपेटस गुरुकुल का एक यूट्यूब चैनल भी है जिसमें करीब 3.5 लाख के आसपास सब्सक्राइबर्स भी हैं, जिसके थ्रू पूरे इंडिया भर के बच्चे हमारे साथ जुड़े रहते हैं।
बिल्कुल सर, देखिए कई स्टूडेंट्स ये प्रोग्राम देख रहे होंगे और जागरूकता उतनी नहीं होती है। हम सोचते हैं कि हम बायोलॉजी ले लेंगे, मैथ्स ले लेंगे, इंजीनियर, डॉक्टर, ये कुछ कोर्सेज रहते हैं, लेकिन अभी ये एमसीए जो आपने बताया, nimcet एग्जाम हो गया, कई एग्जाम इसके तहत होते हैं, उनके बारे में भी समझना चाहेंगे और बच्चे इनको कैसे ऑप्ट कर सकते हैं, कैसे आगे बढ़ सकते हैं इसमें।
जी बिल्कुल सही क्वेश्चन पूछा। एक्चुअल में कई बार ये होता है कि जैसे कुछ बच्चे होते हैं जो नाइन्थ टेंथ में अवेयर होते हैं करियर को लेके कि उन्हें क्या करना है, और अक्सर ऐसा बच्चा टेंथ इलेवेंथ ही प्लान कर लेता है, वो या तो आईआईटी की या मेडिकल की या लॉ की अलग अलग एग्जाम्स की प्रिपरेशन करता है।
हम्म। हम्म।
पर कुछ ऐसे स्टूडेंट भी होते हैं जिनको बाई चांस सही गाइडेंस नहीं मिलता या पता नहीं होता है, तो जब उनको समझ में आता है जब तक उनका ट्वेल्थ हो चुका होता है, तो ट्वेल्थ के बाद भी एक ऑप्शन होता है पीजी के थ्रू वो अच्छा कर पाएँ। तो जब ट्वेल्थ के बाद बच्चा जाता है तो कुछ बच्चे प्लान करते हैं एमबीए करेंगे, कुछ बच्चे प्लान करते हैं एमसीए करेंगे, कुछ अलग अलग फील्ड में। तो एमसीए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है बाई चांस किसी का जिसने आईआईटी की प्रिपरेशन की है या एनआईटी की प्रिपरेशन की है और किसी कारण से कॉलेज में नहीं जा पाया, तो उसके लिए एक दूसरा रास्ता है एमसीए, क्योंकि एमसीए एक टेक्निकल कोर्स है, पीजी डिग्री है, और जिन कॉलेजेस से इंजीनियरिंग होता है वहीं से एमसीए होता है।
हम्म।
और इस तरह से बच्चा जो बाई चांस इलेवेंथ ट्वेल्थ में अवेयर नहीं था या प्रॉपर प्रिपरेशन नहीं कर पाया था, उसके पास एक और मौका मिलता है ड्यूरिंग ग्रेजुएशन कि वो अपने आप को फिर से प्रूव करे और अच्छी जगह से एमसीए का कोर्स कर पाए।
जी। बिल्कुल सर, देखिए इस एग्ज़ाम के बारे में, इस कोर्स के बारे में तो मैं और जानना चाहूँगी, क्योंकि कंप्यूटर का ज़माना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है और आगे चलकर कितने सारे अपॉर्चुनिटीज़ बच्चों के लिए रहेंगे। लेकिन सबसे पहले ये जानना चाहूँगी, आप नाइन्थ के बाद टेंथ में आते हैं, फिर इलेवेंथ ट्वेल्थ बोर्ड वाला टाइम आ गया, तो आप किस तरीके से ऑप्ट कर सकते हैं? मतलब क्या कोई कैटेगरी डिफाइन है कि हमारे पास बायो ही होना चाहिए या हमारे पास मैथ्स ही होना चाहिए, कॉमर्स?
देखिए, एक तो हो गया हम ट्वेल्थ के बाद करियर ऑप्शन बनाते हैं। ये जो जिस कोर्स की बात कर रहा हूँ मैं एमसीए, ये ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए होता है।
हम्म।
तो अगर बच्चा ट्वेल्थ के बाद मान लीजिए वो ग्रेजुएशन में बीबीए करता है, बीसीए करता है, बीएससी करता है, बीकॉम भी करता है या बीटेक भी करता है, ये सभी बच्चे एलिजिबल होते हैं एमसीए एंट्रेंस के लिए।
ठीक है। हम्म। हम्म।
और ड्यूरिंग ग्रेजुएशन वो अगर एमसीए एंट्रेंस की प्रिपरेशन अच्छे से करें तो ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में ये एग्ज़ाम दे के एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं और फिर N I Ts, D U, Pune university, B H U university, J N U university, ऐसी टॉप यूनिवर्सिटी से जाके एमसीए कर सकते हैं।
बिल्कुल, जैसे एमबीए के लिए कैट एग्जाम होता है, उसकी तैयारी की जाती है ग्रेजुएशन के बाद, ऐसे ही इसकी भी तैयारी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल सही बोला। जैसे एक बिल्कुल आपने इनफैक्ट कई बच्चे कंफ्यूज भी रहते हैं कि एमसीए या एमबीए। तो जैसे अभी आपने एक बात बोली, आज की डेट में अगर हम इंडिया में जॉब देखें या वर्ल्ड में जॉब देखें तो हाईएस्ट जॉब 60-70% जॉब आईटी फील्ड में।
हम्म।
और आईटी फील्ड में जाने का सबसे अच्छा तरीका या तो ट्वेल्थ के बाद बच्चा बीई के थ्रू जाए, बीई कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स, इस तरह से।
जी जी। हम्म हम्म।
इनफैक्ट आप देखो तो बीई में मैकेनिकल, सिविल वाले बच्चे भी आईटी में चले जाते हैं। और मान लीजिए कोई ट्वेल्थ के बाद टेक्निकल फील्ड में नहीं जा पाता तो उसके पास दूसरा रास्ता होता है आईटी फील्ड में करियर बनाने का, और वो है सबसे अच्छा एमसीए। तो जैसे एमबीए के लिए कैट एग्जाम होता है, बिल्कुल ऐसे ही एमसीए के लिए एक NIMCET एग्जाम होता है जिसके थ्रू एनआईटीज़ में एडमिशन मिलता है।
हम्म।
लाइक मैनेट भोपाल की बात करें, एनआईटी त्रिची की बात करें, या फिर सीयूटी के थ्रू डीयू यूनिवर्सिटी या जेएनयू यूनिवर्सिटी, आपने नाम सुने होंगे, या बीएचयू यूनिवर्सिटी या पुणे, ऐसी यूनिवर्सिटी से बच्चे जाके एमसीए कर सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और बिल्कुल सेम तरीका है, जैसे बच्चे ट्वेल्थ के बाद एमबीए की तैयारी करते हैं उसी तरह से बच्चा एमसीए की भी तैयारी कर सकता है।
बिल्कुल, ये वो नामी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स ख्वाब देखते हैं कि उनका सिलेक्शन हो जाए।
जी
सर, एनआईटी का आप जिक्र कर रहे हैं, देखिए चाहे आईआईटी के स्टूडेंट्स हैं वो कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि आईआईटी का बेस्ट कॉलेज मिले। मैं ये समझना चाहूँगी कि एनआईटी कॉलेज इतना महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है और कॉलेज में एडमिशन होने के बाद क्या फ़ायदे होते हैं?
बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन पूछा। देखिए क्या होता है कि जब बच्चा ट्वेल्थ में एग्ज़ाम देता है आईआईटी का, तो आईआईटी के एग्ज़ाम में दो फेज़ होते हैं, एक होता है आईआईटी मेंस और एक होता है आईआईटी एडवांस।
हम्म।
आईआईटी मेंस के थ्रू एनआईटीज़ मिलते हैं, जिसमें कि कई सारे एनआईटीज़ हैं, जैसे एनआईटी त्रिची, सूरतकल, कैलीकट, इलाहाबाद, ये सब एनआईटीज़ हैं, भोपाल में मैनेट है।
हम्म।
वैसे ही और फिर अगर मान लीजिए वो मेंस क्वालिफाई करता है तो एडवांस के लिए एलिजिबल होता है। अब एमसीए भी इन्हीं कॉलेजेस से होता है जिनके नाम मैं कर रहा हूँ, ले रहा हूँ, बीटेक कॉलेज से। पर उसके बारे में बहुत कम बच्चों को पता होता है कि ग्रेजुएशन के बाद भी एनआईटी में जाने का रास्ता है, पर वो रास्ता है NIMCET के थ्रू।
जी।
तो अगर बच्चा NIMCET के थ्रू एनआईटीज़ में जाता है, और मैं आपने जो क्वेश्चन पूछा कि एनआईटी में जाने का क्या फ़ायदा है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज की डेट में एनआईटीज़ में जो बच्चे एमसीए कर रहे हैं उनका एवरेज सैलरी पैकेज 10 से 15 लाख होता है, 20 लाख तक भी, और हाईएस्ट 40 टू 50 लैक्स तक जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
ऑलमोस्ट मोर देन 90%, इनफैक्ट 100% के आसपास प्लेसमेंट होते हैं, जिसमें त्रिची, वारंगल, सूरतकल ऐसे कॉलेजेस में तो 100% प्लेसमेंट होते हैं।
बिल्कुल, जिस तरीके से हम भी डेवलप हो रहे हैं, कहीं ना कहीं हमारी जो सैलरी पैकेजेस हैं वो भी और भी ज़्यादा आगे बढ़ते हुए डेवलप हो, यही हम सब सोचते हैं, पेरेंट्स भी सब सभी स्टूडेंट्स के लिए सोचते हैं।
सर मैं ये समझना चाहूँगी, एनआईटी से एनसीए करने से सीयूईटी जो भी ये एग्ज़ाम्स है इनको करने से क्या फ़ायदा मिलेगा? क्योंकि हम ये तो समझ गए कि ये एग्ज़ाम्स होते हैं, लेकिन अगर हम आपके संस्था में पहुंचते हैं तो क्या फ़ायदे वहाँ मिलते हैं?
देखिए, एमसीए करना या इंजीनियरिंग करना आज की डेट में टफ नहीं है, क्योंकि आप भी देख रहे हैं बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं, प्राइवेट कॉलेज हैं, जहाँ से बच्चे कर सकते हैं, पर वहाँ से उनको कई बार अच्छा प्लेसमेंट नहीं मिलता या इवन प्लेस जॉब ही नहीं मिलता।
हम्म। हम्म।
पर जब हम बात करते हैं एनआईटीज़ की, जब हम बात करते हैं सीयूटी के थ्रू डीयू की या जेएनयू की या बीएचयू की या सीईटी महाराष्ट्र के थ्रू पुणे यूनिवर्सिटी की, ऐसे कई सारी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो यहाँ से एमसीए करने का सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि एक अच्छा प्लेसमेंट मिलता है और अच्छे क्वालिटी बच्चे जाते हैं।
हम्म।
बट अब बात आती है कि इन कॉलेज में जाने के लिए क्या करें। तो जो आपका क्वेश्चन था कि इनके लिए एक अच्छी प्रिपरेशन लगती है, at least one one and half year की एक सॉलिड प्रिपरेशन जब तक बच्चा नहीं करेगा, जब तक वो इन एग्जाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स कम होती है और इसी तैयारी के लिए बच्चे हमारे पास आते हैं। तो बेसिकली इंपेटस गुरुकुल जो है वो एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करवाता है और बच्चे इसमें वन ईयर या टू ईयर कोर्स ऑप्ट करते हैं। जो बच्चे फिजिकली आ सकते हैं वो भोपाल क्लासरूम कोर्स ज्वाइन करते हैं और जो बाई चांस नहीं आ पाते हैं वो ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करते हैं, क्योंकि इंपेटस गुरुकुल का ऑनलाइन कोर्स भी, जैसे ये हम अभी बोलें जिस तरह से लाइव क्रिकेट मैच होता है, जस्ट हमारा इंपेटस गुरुकुल का ऑनलाइन कोर्स भी वैसे ही होता है।
हम्म।
जब क्लास भोपाल में चल रही होती है उसी समय उसको सेम टाइम पे ऑन एयर किया जाता है, तो बच्चों को वही क्वालिटी मिलती है। तो इसलिए बच्चे इंपेटस गुरुकुल को ज्वाइन करते हैं और इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की एंट्रेंस की प्रिपरेशन करते हैं।
क्या बात है, मतलब घर बैठे भी कई और बच्चे जुड़ पाते हैं। सर देखिए, मुझे बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है इस कोर्स के बारे में आ, जानने में।
बिल्कुल।
तो अभी आप सीट्स का जिक्र कर रहे थे, कितनी लगभग सीट्स होती हैं बच्चों के पास?
देखिए, अगर एनआईटीज़ की बात करें तो केवल 813 सीट्स होती है, मतलब आप समझ लीजिए केवल 800 सीट्स हैं ऑल ओवर इंडिया, तो ये बहुत कम सीट्स हैं, इसलिए इसके लिए अच्छी प्रिपरेशन लगती है।
बहुत कम है। हम्म हम्म। बिल्कुल। आ, सर देखिए, आजकल बच्चे नाइन्थ क्लास के बाद से प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं, चाहे फिर वो नीट की प्रिपरेशन हो या जेईई की प्रिपरेशन हो। अब अगर आगे ग्रेजुएशन के बाद हमें तैयारी करनी है तो क्या ग्रेजुएशन के बाद से ही तैयारी करें, बीच में ड्रॉप लें या नाइन्थ से शुरू कर दें? मतलब बहुत सारे कंफ्यूजन।
नहीं नहीं, नाइन्थ से तो नहीं करना होगा।
हम्म।
नाइन्थ मेरा, मैं पर्सनली अगर बोलूँ तो अगर कोई बच्चा नाइन्थ और टेंथ में है तो मैं बोलूँगा उसको इंजीनियरिंग की या जिस फील्ड में जाना है वहाँ तैयारी करके थ्रू ट्वेल्थ के बाद जा सकता है।
ठीक है।
पर अगर मान लीजिए ट्वेल्थ तक उसने कोई तैयारी नहीं की है इलेवंथ ट्वेल्थ में और उसने केवल इलेवंथ ट्वेल्थ को फोकस करा, आपने देखा होगा कई बच्चे केवल इलेवंथ ट्वेल्थ को ही पढ़ते हैं, वो उस समय कॉम्पिटिटिव तैयारी नहीं करते हैं, तो जब वो ग्रेजुएशन करने जाएँ तो ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर से ही मैं बोलूँगा कि पीजी में क्या करना है, क्योंकि मेरा मानना है लास्ट डिग्री हमेशा अच्छी जगह से निकल होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो पीजी में क्या करना है वो प्लान करें। अगर वो एमसीए एंट्रेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इमीडिएटली फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर से एमसीए की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें या जिस भी फील्ड में जाना चाहें, ये मेरा मानना है।
बिल्कुल। थ्री इडियट्स मूवी सभी ने देखी है सर, आपने भी देखी होगी।
जी।
रेंचो के जो दो दोस्त हैं राजू, उनमें कुछ ऐसे भी हैं जो लास्ट आते हैं या बैक आ जाती है कभी कभार एग्जाम में, तो अगर कुछ स्टूडेंट्स के ग्रेजुएशन में बैक आ जाती है तब उनके पास क्या पॉसिबिलिटीज रहती हैं?
देखिए, आपने जो क्वेश्चन पूछा थ्री इडियट बोला, मैं कई बार थ्री इडियट का नाम भी लेता हूँ मूवी का, और क्लास में मेरा मतलब मेरी फेवरेट मूवी में से एक है।
हम्म।
तो ये बात आपने सही बोली कि लास्ट आना या बैक आना ये कई किसी कई सारे वजह हो सकती है, पर उसका इफेक्ट एमसीए में नहीं पड़ता।
जी।
अगर कभी किसी बच्चे की सेमेस्टर में बैक हो जाती है या किसी कारण से नहीं क्लियर होता तो वो क्लियर कर सकता है और एमसीए की प्रिपरेशन उसके साथ साथ कर सकता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बैक से एडमिशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल। आ, सर ग्रेजुएशन में बैक है तो इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये तो हमने जान लिया। ड्रॉप के बारे में भी हमने जान लिया। इसके अलावा आ, ये भी जानना चाहेंगे, अभी हम एग्जाम्स की बात कर रहे थे, अटेम्प्ट्स कितने होते हैं, क्योंकि अटेम्प्ट्स की भी एक संख्या फिक्स्ड रहती है।
बिल्कुल ऐसा एक्चुअल में जेई में होता है। जैसे हम जेई में बात करें तो जेई एडवांस के लिए दो अटैम्प्ट मिलते हैं, मेंस के लिए थ्री अटैम्प्ट मिलते हैं।
हम्म।
पर ये पीजी कोर्स है तो इसके अटेम्प्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बच्चा एनी नंबर ऑफ टाइम दे सकता है, पर नॉर्मली या तो वो ग्रेजुएशन के साथ देता है या वन टू थ्री ड्रॉप भी लेता है।
हम्म।
कई बच्चे जैसे जिनको पता ही नहीं होता फाइनल ईयर तक क्या करना है और उनको फाइनल में आके पता चलता है या फाइनल के बाद, तो वो ड्रॉप भी लेते हैं और इन ड्रॉप का भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर बच्चा एमसीए अच्छे कॉलेज से लाइक एनआईटी से कर रहा है तो वन टू थ्री या ड्रॉप मैटर नहीं करते हैं, अच्छा प्लेसमेंट होता है और अच्छी करियर ग्रोथ होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें।
अच्छा सर, एक बहुत बेसिक सवाल मेरा रहेगा, क्योंकि जब ऐसे एग्जाम्स को हमें क्लियर करना होता है तो हमारी जो बेसिक नॉलेज है ना वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए, तभी कहीं जाके मतलब छोटे-छोटे क्वेश्चंस हमें अच्छे से आने चाहिए। एक तो पहला सवाल मेरा ये रहेगा कि आ, कोई मीडियम है क्या कि इंग्लिश, हिंदी या आप जिस बोर्ड से हैं उसी में आप एग्जाम दे पाएंगे?
नहीं, एक्चुअल में एमसीए एंट्रेंस एग्जाम का के लिए ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पेपर जो होता है वो इंग्लिश में ही होता है।
हम्म।
और एक्चुअल में इसके एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस की बात करें हम, जो अभी आपने क्वेश्चन पूछा, जैसे अगर हम जेई की बात करें तो तीन सब्जेक्ट होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स। अगर हम नीट की बात करें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जियोलॉजी होता है। पर जब हम एमसीए एंट्रेंस की बात करते हैं तो नंबर वन की इसमें सिलेबस के नाम पे मैथमेटिक्स या लॉजिकल रीजनिंग या कंप्यूटर फंडामेंटल और बहुत ही एलिमेंट्री इंग्लिश होती है, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं आती। बस इस एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए बच्चे का अगर मैथ्स अच्छा है तो बहुत अच्छा है, पर नहीं है तो उसको बेसिक लेवल से मैथ्स पे वर्क करना पड़ता है, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम का मेजर पार्ट जो है वो मैथमेटिक्स है।
हम्म। बिल्कुल सर, देखिए यहाँ पर हमने ये तो जान लिया बैक से इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन कहा जाता है कि स्कोर या रैंकिंग थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए, ऐसा कुछ है या फिर कोई क्या इसमें भी कोई फिक्स्ड कैटेगरी है कि फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट होना चाहिए?
नहीं, देखिए अगर हम NIMCET की बात करें, आपने क्वेश्चन सही पूछा, जैसे एम मैं इसलिए कंपेयर करता हूँ आईआईटी से, जैसे आईआईटी में कंपेयर करें तो आईआईटी में कट ऑफ मार्क्स होता है मेंस को क्वालिफाई करके एडवांस के लिए, पर NIMCET में ऐसा नहीं होता।
जी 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 जी।
जैसे 800 प्लस सीट्स हैं तो इन सीट्स के लिए मार्क्स या परसेंटेज इंपॉर्टेंट नहीं है, रैंक इंपॉर्टेंट है। मतलब जो टॉप रैंकर्स होते हैं, जैसे टॉप 100, टॉप 200, टॉप 300, टॉप 600, मतलब आप मान के चलिए कि टॉप 600, 700 तक के जो बच्चे हो, होते हैं उन्हीं को ये एनआईटी मिल पाता है, क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स कम है।
हम्म।
रिजर्व कैटेगरी में थोड़ा सा हम ऊपर जा सकते हैं, थाउजेंड तक या टू थाउजेंड तक चला जाता है, डिपेंड ऑन रिजर्व कैटेगरी। तो इसमें परसेंटेज मैटर नहीं करता है कि आपने जो एंट्रेंस दिया उसमें कितना परसेंट आया, मैटर करता है कि आपकी उसमें रैंक क्या आई है।
हम्म।
फिर भी ऑलमोस्ट 50-60% अगर कोई बच्चा एंट्रेंस एग्जाम में स्कोर करता है तो डेफिनेटली वो एग्जाम क्लियर कर सकता है, और अगर लेस देन 30% के आसपास करता है तो उसके लिए फिर एग्जाम क्वालिफाई करना मुश्किल हो जाता है।
बिल्कुल सर, ये तस्वीरें भी हम दर्शकों को दिखा रहे हैं, बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स आपकी क्लास में नज़र आ रहे हैं। आपकी क्लास के बारे में जानना चाहूँगी, लगभग कितने बच्चे क्लास में पढ़ते हैं और अलग-अलग एग्जाम्स की तैयारी कराई जाती है या सिर्फ एक एग्ज़ाम की जो सभी सिलेबस कवर कर देता है?
देखिए, आपने जो बोला ये इसमें बच्चे जब एमसीए की तैयारी करने आते हैं, हमारे यहाँ एमसीए और जेई और nda के लिए होती है प्रिपरेशन, पर अभी हम बात कर रहे हैं अगर एमसीए की, तो एमसीए के लिए जो बच्चे प्रिपरेशन करने आते हैं उन एग्जाम में वो हम लोग जैसे आईआईटी के लिए कोई तैयारी करता है तो हर एग्जाम के लिए एलिजिबल है।
हम्म।
सिमिलरली अगर कोई बच्चा NIMCET की तैयारी करता है तो वो सीयूटी, सीईटी महाराष्ट्र या अलग-अलग एग्जाम के लिए अपने आप डायरेक्टली तैयारी कर लेता है। और इसमें हमारे पास पूरे इंडिया भर से बच्चे आते हैं, क्योंकि ये यूट्यूब चैनल जो है उसके थ्रू बच्चे कनेक्ट होते हैं इस तरह से।
बिल्कुल सर, यूट्यूब चैनल का नाम भी आप एक बार बताइएगा, कई स्टूडेंट्स ये प्रोग्राम देख रहे होंगे। जी
तो यूट्यूब चैनल का नाम है इंपेटस गुरुकुल, नाम ही है उसका, और उसके थ्रू बच्चे हमारे से कनेक्ट होते हैं।
ठीक है। हम्म।
उसमें उनको रेगुलर नए बैचेस कब स्टार्ट हो रहे हैं वो पता चलता है उनको, न्यू कोर्सेज लॉन्च जो होते हैं वो, क्लासरूम प्रोग्राम कब हो रहा है, ये सारी डिटेल उनको वहाँ मिलती रहती है और बच्चे इस तरह से कनेक्ट होते हैं।
ठीक है सर, देखिए जैसे ग्रेजुएशन के बाद आप आगे बढ़ते हुए इस कोर्स को करते हैं, एनआईटी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, एक, एक और बेसिक सवाल मेरा यहाँ पर ये रहेगा, जैसे पोस्ट ग्रेजुएशन होता है, दो साल का होता है, अगर NIMCET आप क्लियर कर लेते हैं, कॉलेज में जाते हैं, तो एमसीए के लिए कितने साल आपको देने पड़ते हैं?
जी जी जी, ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी पिछले दो साल पहले तक तो एमसीए जो था वो थ्री ईयर डिग्री थी और पीजी में एकमात्र ऐसी डिग्री थी जो कि थ्री ईयर थी, जो एमसीए था।
हम्म।
बाकी जैसे एमबीए हुआ या अदर कोर्सेज टू ईयर के होते हैं।
हम्म, हम्म।
बाद में अभी नए रूल्स के हिसाब से अब एमसीए की डिग्री को टू ईयर कर दिया, बट एक्सेप्ट एनआईटीज।
ठीक है।
अभी भी NIMCET के थ्रू जब बच्चा एनआईटी जाता है तो एनआईटी में एमसीए अभी भी थ्री ईयर प्रोग्राम है। एंड अदर यूनिवर्सिटी जैसे हम दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करें, बीएचयू की बात करें, जेएनयू की, तो इनका प्रोग्राम जो है वो टू ईयर का हो गया।
हम्म।
यानी ये वैसे ही बाकी जैसे एमबीए टू ईयर का, वैसे ही अब एमसीए भी टू ईयर का हो गया, एक्सेप्ट एनआईटी।
बिल्कुल सर, एनआईटी कॉलेजेस का यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं, इन कॉलेजेस का फीस स्ट्रक्चर मैं समझना चाहूँगी क्योंकि पेरेंट्स के लिए ये भी जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
जी देखिए, एनआईटी से अगर बच्चा एमसीए करने जाता है तो थ्री ईयर के कोर्स की फ़ी लगभग three to four lakhs rupees होती है।
ठीक है।
इसमें सिक्स सेमेस्टर्स होते हैं। पर अच्छी बात यह कि किसी भी एनआईटी से अगर बच्चे को एमसीए करना है तो ख़ास बात यह है कि एनआईटी में जैसे ही बच्चा कैंपस में जाता है, कैंपस में ही बैंक होते हैं।
हम्म।
अगर किसी को फाइनेंशियली एक्चुअल में प्रॉब्लम है तो उसको इजीली लोन अवेलेबल हो जाता है, लोन का कोई प्रॉब्लम नहीं आता और बच्चा आराम से पढ़ाई कर सकता है। पर इन टर्म ऑफ फ़ी देखें तो थ्री टू फोर लाख के बीच में फ़ी होती है इसकी।
बिल्कुल, यानी कि स्कॉलरशिप उनको मिल जाती है वहीं कॉलेजेस से। आ, जी ठीक है, लोन मिल जाता है, एजुकेशन लोन, जिसके तहत वो आगे चलकर अपना जब वो काबिल हो जाएं तो उसको भर पाएं।
नॉट स्कॉलरशिप, लोन मिल जाता है, एजुकेशन लोन चुका दें। जी
सर, कॉलेजेस के साथ जैसे कि अब इंटर्नशिप का बहुत प्रावधान चल गया है, बहुत ही ज़्यादा बच्चे अब इंटर्नशिप करना चाहते हैं, साथ ही साथ पढ़ते हुए सीखना चाहते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते। इंटर्नशिप का क्या कुछ रहता है आगे चलकर?
बिल्कुल रहता है। एमसीए अगर वो अच्छे कॉलेज से कर रहा है तो नॉर्मली थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में बच्चे को इंटर्नशिप मिलती है जिसमें उसकी अर्निंग भी होती है।
हम्म।
और अगर वो एनआईटी जैसे कॉलेज से तो उसकी अर्निंग ट्वेंटी से फोर्टी थाउजेंड पर मंथ के आसपास होती है। तो इंटर्नशिप मिल जाती है अच्छी कंपनी में और फिर कई बार वही कंपनी उन्हें कंटिन्यू कर लेती है, और नहीं तो वैसे भी एनआईटीज़ में टू थ्री कंपनी में बच्चों के प्लेसमेंट होते हैं, वो अपनी मर्जी से ज्वाइन कर पाते
बिल्कुल सर, देखिए कंप्यूटर सब्जेक्ट की मैं अगर बात करूं, बहुत ज़रूरी हो गया है। आप टीचर हैं, आपकी राय मैं जानना चाहूँगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है, जहां एक तरफ आप कैंसर जैसे बड़े-बड़े डिसीज़ेस को क्योर कर पा रहे हो, दूसरी ओर आप बड़े-बड़े, अभी हाल ही में चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ है, और ऐसे में अगर हम बात करें एनआईटी कॉलेज में बच्चों का पहुंचना, कंप्यूटर एग्जाम, एमसीए, ओवरऑल आप इसको कैसे देखते हैं?
हैं। थ्री देखिए, आज की डेट में अगर हम देखें तो पूरी वर्ल्ड की जो ग्रोथ है या इंडिया की जो ग्रोथ है उसमें सबसे बड़ा रोल है आईटी का या कंप्यूटर फील्ड का।
जी।
आज हम कहीं पे भी जाएं, हम एक छोटी छोटी शॉप पे भी जाते हैं ना, वो भी आज कहीं ना कहीं अपना काम जो है वो ऑर्गेनाइज तरीके से कंप्यूटर के थ्रू करता है।
कंप्यूटर।
हम बैंक में जाते हैं, हम रेल कहीं पे भी जाएं तो बिना आईटी फील्ड के तो इवन हम जो आज अपना स्मार्टफोन यूज़ करते हैं वो भी एक वही पार्ट है। तो पूरी लाइफ जो है हमारी जो है आज की डेट में हम कहीं ना कहीं डिजिटल से जुड़ गए और हम हर समय उसी से कनेक्ट रहते हैं। पर इस सब के लिए एक पीछे बहुत बड़ी मेन पावर है जो कि लगती है।
हम्म।
तो आने वाला समय जो है वो कंप्यूटर के लिए बहुत अच्छा समय और अभी भी है और आने वाला समय भी वही रहेगा। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जो भी बच्चे कंप्यूटर फील्ड में अपना करियर बना रहे हैं, इनफैक्ट जो बच्चे नॉर्मल कॉलेज से भी बी टेक वगैरह कर लेते हैं, एमसी, उनको तक जॉब मिल जाती है। तो अच्छे कॉलेज से करके तो मिलेगी और कंप्यूटर का कभी स्कोप ख़त्म नहीं हो सकता, ये दिन पे दिन बढ़ना है और हर चीज़ कहीं ना कहीं डिजिटल होती जा रही है। जो अभी आपने बोला एआई, पर एआई भी उसी का ही एक पार्ट है।
जी। हम्म।
कई लोग डरते हैं, पर मैं कहूँगा ये सब डरने की ज़रूरत नहीं है, उसको भी मैनेज करने के लिए कहीं ना कहीं मेन पावर लगेगी और ऐसे मेन पावर स्किल्स की ज़रूरत पड़ती रहेगी। तो ये तो बहुत अच्छा वो है ऑप्शन।
बिल्कुल, आ, कई स्टूडेंट्स हैं और ज़रूरी नहीं है उनके पास कंप्यूटर हो, और भी स्ट्रीम्स हो सकती हैं। मैं अपनी बात करूं, मेरे पास खुद बायोलॉजी था, लेकिन जितना मुझे पता है सर, कोडिंग्स वगैरह रहता है कंप्यूटर में, पाइथन जैसी कई लैंग्वेजेस हैं, क्या इन पर कमांड होना ज़रूरी है?
जी।
क्या इन पर कमांड होता है तभी आप बहुत अच्छा कर पाते हैं, या नहीं आता तो भी काम चल जाता है?
देखिए, जो आपने क्वेश्चन पूछा ये तो मेरे पास सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, क्योंकि मेरे पास एमसीए में वो बच्चे भी आते हैं जिनका बायो बैकग्राउंड है, कई बार ऐसे भी आते हैं जिनका बीकॉम है कि सर हमें तो कम, या बीएससी प्लेन होता है कि सर हमें तो कंप्यूटर की नॉलेज नहीं है, हमें प्रॉब्लम तो नहीं जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरा एक मानना है, पहली बात तो ये कि लैंग्वेज तो सीखना पड़ता है, पर जब हम एमसीए करने जाते हैं तो थ्री ईयर हम वहाँ यही सीखने जाते हैं।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात ये कि कोई भी बैकग्राउंड किसी का होता नहीं है, बनाते हैं। जैसे आपने कहा कि आपका बायो बैकग्राउंड है, या कोई बच्चा बोलता है अकाउंट कॉमर्स बैकग्राउंड, मैं पूछता हूँ कब से हुआ, तो बोलता है सर इलेवन से।
जी।
तो कहीं ना कहीं उसने एक समय पे ऑप्ट किया और वो फिर बैकग्राउंड बन गया।
हम्म।
ये सेम थिंग कि कंप्यूटर का बैकग्राउंड नहीं है, जीरो है, कोई बात नहीं। कुछ बेसिक लैंग्वेज, जैसे जब बच्चा एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहा होता है तो एंट्रेंस के बाद और एडमिशन के बीच में समय मिलता है तो मैं बोलता हूँ सी, सी प्लस प्लस, ये कुछ बेसिक लैंग्वेज, डी एस, ये करके जाए।
हम्म।
अब नहीं आती तो धीरे धीरे सीखेगा और एन आई एम सी ए करते समय वो तीन साल केवल या दो साल इसी पे काम करता है, तो जीरो कंप्यूटर बैकग्राउंड वाला बच्चा भी बहुत अच्छा कर सकता है। बस एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, कंप्यूटर फील्ड में जाने का मतलब है कि आपका आईक्यू लेवल अच्छा होना, और मुझे नहीं लगता कोई बच्चा ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तक गया तो उसका आईक्यू लेवल बहुत कम होगा, वो बस उसके सोचने के ऊपर डिपेंड करेगा।
अच्छा होना चाहिए। हम्म। बिल्कुल, सोचना, मेहनत और साथ ही कंसिस्टेंसी हर फील्ड के लिए बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, सर जाते जाते मैं ये समझना चाहूँगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आपके पास भी आते हैं, पढ़ते हैं, आ, एक ऐसा मंत्र और या फिर मैसेज जो आप उन बच्चों को देते हैं या फिर दर्शक जो देख रहे हैं, स्टूडेंट्स जो देखते हैं, देख रहे हैं ये प्रोग्राम, उनको आप देना चाहें।
मैं अपने हर बच्चे को एक मैसेज देना चाहूँगा कि कोई भी स्टूडेंट, कोई भी बच्चा जब तक उसको नहीं पता है कोई बात नहीं, पर अगर उसको ये पता है कि उसे क्या करना है और उसके बाद भी वो ना जागे, ऐसे स्टूडेंट के लिए मेरा मैसेज है कि बेटा ऐसा कभी मत होने दो। सबसे पहली बात तो ये कि समय रहते हुए क्या करना। आज हर बच्चा, मेरे पास जब बच्चे आते हैं तो कई बार वो एमसीए के बारे में बहुत कम नॉलेज होती है, किसी भी जो मैं उनसे पूछता हूँ क्या बनना चाहते हो, और वो जो बोलता है उसके बारे में अगर चार क्वेश्चन पूछो नहीं बता पाए तो मुझे बड़ा दुख होता है। आज स्मार्टफोन का समय है, आप जरा सा स्मार्टफोन पे कुछ लिखोगे तो सब कुछ सर्च हो जाएगा।
हम्म।
तो मैं सारे बच्चे को ये मैसेज देना चाहूँगा कि कैरियर समय रहते हुए बनाइए, एक बार समय निकल जाता है तो फिर वापस नहीं आता है। तो अगर कोई बच्चा नाइन्थ टेंथ में तो सोचिए कि ट्वेल्थ के बाद क्या करना है, अगर कोई बच्चा बाई चांस ट्वेल्थ कर चुका है तो सोचिए कि ग्रेजुएशन के समय क्या करना है।
जी, जी, जी।
ऐसा ना हो कि सब कुछ एजुकेशन ख़त्म हो जाए और फिर भी आप सोचो क्या करना है। तो आप सभी बच्चों को
बिल्कुल, कुल मिलाकर, कुल मिलाकर एजुकेशन के लिए आपके पास आप क्या करना है उसके लिए एक सोच बना लीजिए, फोकस रखिए, टाइम वेस्ट ना करिए और जागरूक रहना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल अवेयर होना ज़रूरी है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका इस तमाम बातचीत के लिए, इस प्रोग्राम में आने के लिए।
Thank you.
और चलिए इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। ताज़ा अपडेट के लिए जुड़े रहिए बंसल न्यूज़ के साथ। नमस्कार।